Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स जारी हुई है आपके रेलवे में RRB NTPC graduate level online form 2024 के लिए। इसका फ्रेंड्स फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है RRB NTPC की, इसके लिए आप वैकेंसी डिटेल्स को जॉबरास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी कैसे आपको यहाँ पर आवेदन करना है, क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस है। 8113 पोस्ट हैं, 14 सितंबर 2024 से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। आपकी फ्रेंड जो एप्लीकेशन फीस लगने वाली है, साथ में फ्रेंड्स नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है और आपके आरआरबी वाइज भी वैकेंसीज कितनी कितनी है, वो सारी जानकारी आपको मैंने यहाँ पर प्रोवाइड की हुई है। डिग्री आपके पास होनी चाहिए, किसी भी स्ट्रीम में है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसेस और आपको फ्रेंड्स सिलेबस भी मिल जाएगा और उसके बाद नीचे आने पर आपको यहाँ पर अप्लाई का लिंक मिल जाएगा। अब बात करते हैं फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के लिए और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जो कि यहाँ से आपको आवेदन करना है। अब देखिए आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलता है। अब इस पर फ्रेंड्स अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो आपको दोबारा से क्रिएट एन अकाउंट करने की जरूरत नहीं है। आप ऑलरेडी हैव एन अकाउंट से आप यहां पर लॉगिन कर सकते हैं आपकी मेल आईडी या मोबाइल नंबर और पासवर्ड के साथ। पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन भी आपको मिलता है। पर अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कर रहे हैं तो आप क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से ओके करेंगे। अगर आपने देखिए ALP, technician, RPF, JE, paramedical जिसके लिए भी आवेदन किया हुआ है, आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं होती। सबसे पहले आपको यहाँ पर नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी यहाँ पर देनी होगी, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ पर एंटर करेंगे आपका नाम, और नाम आपकी मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर होना चाहिए। इसके बाद अगर आपने कभी अपना नाम चेंज किया है तो आप यस कर सकते हैं और उसके बाद चेंज किया हुआ नाम आप देंगे, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है तो आप इस कैलेंडर पर जाएंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर वो आपको देना है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको फ्रेंड्स टाइप करनी है। टाइप करने के बाद आपको नीचे जेंडर सेलेक्ट करना है, जेंडर सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा और इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसके जो है फादर नेम को और उसके बाद आपकी मदर नेम को आपको यहाँ पर वेरीफाई भी करना होगा। तो ये बेसिक जानकारी है आपके फादर नेम की और आपके मदर नेम की, जो कि आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आधार वेरिफिकेशन ऑप्शन है, तो अपने आधार कार्ड का नंबर आप यहाँ पर दीजिए और वेरीफाई यूजिंग आधार पर क्लिक कीजिए।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ पर देखिए आपको आपकी जानकारी शो होगी। अगर आपका जो मैट्रिकुलेशन डिटेल्स है वो आपके आधार कार्ड से सेम है तो आप यहाँ पर टिक करेंगे, ये ऑटोमेटिक कॉपी हो जाएगा। आप यहाँ पर टिक करेंगे आई होल्डर पर और उसके बाद यहाँ से सिंपली वेरीफाई कर लेंगे। आधार वेरिफिकेशन करना ज़रूरी है। अगर आप अपना आधार वेरिफिकेशन नहीं करते हैं तो फ्रेंड्स आपको जो आ, आपका जो फ्रेंड्स यहाँ पर ट्रेवलिंग का जो टिकट होगा और आपके जो बाद में फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो आपके लेटर्स आएंगे वो आपको इन पर ही मिलेंगे। तो इसलिए डिजी लॉकर को और अपने आधार वेरिफिकेशन को कंप्लीट ज़रूर कर लें। पर मान लीजिए आप फॉर्म को अभी अप्लाई कर रहे हैं और आधार आपके पास नहीं है या आधार में कोई भी दिक्कत है और आप उसे एडिट बाद में करवाते हैं तो आप यहां पर इसे क्लोज कर सकते हैं और आप यहां पर I do not have Aadhaar पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोबारा से क्लिक करेंगे, आपके पास एक ऑप्शन आएगा, आप यहां पर कोई भी आईडी जैसे driving licence, passport, PAN card, voter ID, कोई भी एम्प्लॉयर आईडी, स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी अगर आप अभी पढ़ रहे हैं तो उसकी आईडी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने डीएल सेलेक्ट किया तो डीएल का नंबर क्या है, डीएल किसने इशू किया है। तो फ्रेंड्स जैसे आपका मान लीजिए पासपोर्ट है या वोटर आईडी है, तो फ्रेंड्स अगर आपका इन पे नहीं है कोई भी आपका इशू नेम तो आप वहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दे सकते हैं। अगर आरटीओ ने जारी किया है ड्राइविंग लाइसेंस तो आप आरटीओ दे सकते हैं, कहाँ के आरटीओ ने जारी किया है, कहाँ से किस प्लेस से ये इशू हुआ है और डेट ऑफ इशू क्या है वो आपको देना होगा। इसके बाद आपको आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करने हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको जनरेट ईमेल ओटीपी और जनरेट मोबाइल ओटीपी करना है। आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आप यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद है पासवर्ड जनरेट। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए कुछ गाइडलाइन दी गई है, जैसे capital letter, small letter, special character और नंबर आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए। मैं आपको सैंपल शो कर देता हूं। तो आप देखिए कुछ इस तरह से पासवर्ड बनाएंगे जहां पर आप कैपिटल लेटर भी यूज़ करेंगे, स्मॉल लेटर्स भी यूज़ करेंगे, आप यहां पर नंबर्स भी यूज़ करेंगे और आप अपना स्पेशल कैरेक्टर भी यहां पर यूज़ करेंगे, at the rate star hash आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से पासवर्ड बनाने के बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, preview and create an account पर क्लिक करेंगे, मतलब यहां से अपने रजिस्ट्रेशन का प्रीव्यू करेंगे और उसके बाद अपने अकाउंट को क्रिएट कर लेंगे। अकाउंट क्रिएट करने से पहले जो भी डिटेल्स आपने यहां पर फिल की हैं उसका प्रीव्यू आप चेक जरूर कर लें। कोई भी गलती है अगर रजिस्ट्रेशन में आप उसे एडिट कर लें। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो ही अपने अकाउंट को आप यहाँ पर क्रिएट करेंगे। अकाउंट क्रिएट होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है sign in into your account का। तो देखिए आपका मोबाइल नंबर या मेल आईडी कोई भी एक जानकारी यहाँ फिल कीजिए और जो आपने अभी थोड़ी देर पहले पासवर्ड क्रिएट किया होगा वो पासवर्ड दीजिए, इस कैप्चा कोड को फिल कीजिए और उसके बाद आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे अप्लाई करने के लिए। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने देखिए जो इंटरफेस ओपन होगा, यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा C N zero five slash two thousand twenty four का, जो कि N T P C graduate post के लिए है, जिसके लिए चौदह नौ दो हज़ार चौबीस से ओपनिंग डेट है, क्लोजिंग डेट है तेरह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस। अब आपको यहाँ पर आरआरबी पर जाना है। आप इनमें से जिस भी आरआरबी में अप्लाई करना चाहते हैं आप उस आरआरबी को सेलेक्ट करेंगे, I am not पर क्लिक करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपका जो ऑप्शन आएगा वो मैरिटल स्टेटस का होगा, तो मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है, आपका रिलीजन आपको सेलेक्ट करना है, आपकी मदर टंग कौन सी है वो जानकारी आपको देनी होगी, चॉइस ऑफ लैंग्वेज आप किस लैंग्वेज में अपने एग्जाम को चाहते हैं वो लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना है, और विजिबल कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क जैसे कोई कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान है आपके चेहरे पर, हाथ पर, पैर पर, आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप नो मार्क की एंट्री करेंगे। इसके बाद है आपका कास्ट सर्टिफिकेट। अब देखिए फ्रेंड्स आपकी जो भी कैटेगरी है, जनरल है, S C, S T, O B C, E W S आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके कास्ट का नाम आपको देना है। अब यहाँ पर जो कास्ट कौन सी होती है तो फ्रेंड्स ये जैसे एससी है, ओबीसी है, ये फ्रेंड्स आपकी होती है कैटेगरी। इसके अंतर्गत जो भी फ्रेंड्स आपकी कास्ट है वो कास्ट आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स सिर्फ मैं सैंपल के तौर पर लिख रहा हूँ, आपकी जो भी कास्ट आपकी जाति प्रमाण पत्र पर है वो आप देंगे, सर्टिफिकेट नंबर आपको देना है, इशूइंग अथॉरिटी कौन सी है, तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे आपको इशूइंग अथॉरिटी दी गई है, आपके सर्टिफिकेट पर चेक कीजिए, उस पर जो भी सील या मोहर लगी हुई है जिन्होंने ये जारी किया है वो फ्रेंड्स आपको जानकारी प्रोवाइड करनी है किसने ये जारी किया है, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर किस स्टेट से इशू हुआ है, डेट ऑफ इशू क्या है। अगर आपको ट्रेवलिंग पास नहीं चाहिए तो आप नो कर सकते हैं, उस कंडीशन में आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट अपलोड करने की जरूरत नहीं है। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं और आप यहाँ पर ओबीसी देते हैं, आप यहाँ पर क्रीमी लेयर में अगर आते हैं तो आप यस करते हैं, तो यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर और इशूइंग अथॉरिटी और डेट ऑफ इशू देना है कि आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं। अगर आप यहाँ पर क्रीमी लेयर में आते हैं तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर I understand पर क्लिक करेंगे और उस पर नो पर क्लिक कर देंगे कि आप यहाँ पर जो है नॉन क्रीमी लेयर में नहीं आते। अगर आप नॉन क्रीमी लेयर में नहीं आते हैं तो फ्रेंड्स आप जनरल में काउंट किए जाएंगे, पर आप यस करते हैं तो आपको यहाँ पर आपके सर्टिफिकेट्स की जानकारी देनी होगी। इसमें भी फ्रेंड्स आपको सर्टिफिकेट अपलोड करने की जरूरत नहीं है, पर आप एससी या एसटी या कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट तभी अपलोड करना है अगर आप ट्रेवलिंग पास चाहते हैं तो। और यहाँ पर सर्टिफिकेट जो अपलोड होगा वो 500 केबी से साइज कम होना चाहिए पीडीएफ फॉर्मेट में, मेनली 100 से 150 केबी के बीच में आप यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में ये अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद एड्रेस सेक्शन है तो पूरा एड्रेस आपको देना है, कौन सा स्टेट है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, आपका पूरा एड्रेस क्या है। मैंने सिर्फ डेमो या सैंपल के तौर पर एंटर किया है, आपको आपकी एक्चुअल जानकारी यहाँ पर देनी है। आपका विलेज या टाउन कौन सा है, पिन कोड क्या है, ये जानकारी देनी है। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और उसके बाद सेव करके नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद friends next option category details का है। तो सबसे पहले अगर देखिए अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं और यस करते हैं तो डिफेंस सर्विस आपकी कौन सी है, आर्मी है, नेवी है, एयरफोर्स है, वो आप सेलेक्ट करेंगे। किस रैंक पर आप थे, डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या था, अगर आप स्टिल वर्किंग हैं तो यस कीजिए, नहीं तो आप नो करेंगे। डेट ऑफ डिस्चार्ज आपको देना है, रीज़न फॉर डिस्चार्ज देना है, डिस्चार्ज की सर्टिफिकेट के जो नंबर है उनकी जानकारी देनी है। अगर आपने री एम्प्लॉयमेंट लिया है as a ex serviceman तो आप यस कर सकते हैं और आपका जो करंट डिपार्टमेंट है वो जानकारी आप देंगे।
नहीं लिया है कोई भी री एम्प्लॉयमेंट तो आप नो करेंगे। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं और आप यहाँ पर यस करते हैं तो आप यहाँ पर disability category, sub disability category, percentage of disability, nature of disability ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं और आपका पीएच सर्टिफिकेट जानकारी आपको प्रोवाइड करनी है, नहीं तो आप यहाँ पर भी नो करेंगे। ईबीसी कार्ड होल्डर अगर आप हैं, मतलब यहाँ पर आपकी फैमिली इनकम पचास हज़ार या उससे कम है तो आप यहाँ पर इसे यस कर सकते हैं। आपको फीस में छूट चाहिए तो यस कीजिए और इसका सर्टिफिकेट नंबर, इशूइंग अथॉरिटी और डेट ऑफ इशू ये भी आपको प्रोवाइड करना होगा। अगर ईबीसी कार्ड होल्डर नहीं है तो आप सिंपली नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप एम्प्लॉई हैं इंडियन रेलवेज में तो आप यस कीजिए, नहीं है तो नो कीजिए। कोई फ्रेंड्स यहाँ पर करंट एम्प्लॉयमेंट है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद है बैंक डिटेल फॉर रिफंड। ये क्या है तो फ्रेंड्स देखिए जो पैसे आपके लगेंगे, जैसे जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये है, बाकी अदर के लिए जो है ढाई सौ रुपये है, तो पाँच सौ में से चार सौ रुपये रिफंड होंगे सीबीटी वन के बाद, और जिनके ढाई सौ रुपये लगेंगे उनके ढाई सौ रुपये रिफंड हो जाएंगे। तो जिस अकाउंट में आपको चाहिए उस अकाउंट की जानकारी आपको देनी है। उसमें आपको account holder name, account number, आपके अकाउंट को कंफर्म करना है, आईएफएससी कोड देना है और उसके बाद इसे कंफर्म करके आपका जो है बैंक का नाम और एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। अभी जानकारी कहाँ मिलती है तो ये बैंक की जो पासबुक है आपकी उसके फर्स्ट पेज को आप देखिए, उस फर्स्ट पेज पर, बैंक की फर्स्ट पेज पर आपको आपका account holder name, account number और आईएफएससी कोड सब मिल जाएगा और वो एंटर करने के बाद आप इसे सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका यहाँ पर ओपन होता है वो होता है क्वालिफिकेशन का। अब देखिए सबसे पहले क्वालिफिकेशन में आपको यहाँ पर एंट्री करनी होगी टेंथ की, तो आप यहाँ पर जो है ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अब टेंथ में फ्रेंड्स आपने किस स्टेट से ये पास किया है वो आपको सेलेक्ट करना है, किस डिस्ट्रिक्ट से पास किया है, किस बोर्ड से पास किया है, डेट ऑफ रिजल्ट आपका क्या है वो आपको जानकारी देनी है, रोल नंबर देना है और यहाँ पर अब आपको जो आपका टेंथ का सर्टिफिकेट है वो भी आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो इसके लिए फ्रेंड जो साइज़ रखा गया है वो सेम है, 500 केबी से कम साइज़ होना चाहिए। पीडीएफ फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। आपको फाइल को सेलेक्ट करना है, सेव पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर फ्रेंड्स इसे अपडेट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अब आपको क्वालिफिकेशन पर बैचलर डिग्री का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद डिसिप्लिन में बैचलर डिग्री ही आपको सेलेक्ट करना है। सब स्ट्रीम आपको देनी है, मतलब जो आपने डिग्री की है वो आपने किस सब्जेक्ट में की है वो आप जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो भी सब्जेक्ट है या फ्रेंड्स आपका डिसिप्लिन है उसकी जानकारी आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद किस स्टेट से आपने इसको पास किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से पास किया है, यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन का नाम क्या है, तो पूरा नाम आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी का आप दे सकते हैं। डेट ऑफ आपके कंप्लीट क्या है वो जानकारी आपको देनी है, आपने इसको कब पास किया है, डेट, मंथ एंड ईयर ये आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा।
और उसके बाद फ्रेंड्स आपसे पूछता है टाइपिंग प्रोफेंसी, अगर आपके पास इंग्लिश या हिंदी में है तो आप यस कर सकते हैं और नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपली नो कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए टाइपिंग प्रोफेंसी इज मैंडेटरी है, candidate must be proficient in typing in English या हिंदी लैंग्वेज। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो कैटेगरी 4 एंड कैटेगरी 5 है टाइपिंग टेस्ट के लिए, वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अगर आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट में यहाँ पर जो है प्रोफेंसी आपकी होनी चाहिए। तो आपके अकॉर्डिंग अगर आपको यहाँ पर प्रोफेंसी चाहिए, अगर आप उन पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं, जैसे आप यहाँ पर इसकी नोटिफिकेशन को चेक करेंगे और इसमें एलबीटी कंडीशंस देखेंगे तो देखिए आपके junior account assistant cum typist, senior clerk cum typist में देखिए टाइपिंग प्रोफेंसी आपकी यहाँ पर रिक्वायर्ड की गई है। बाकी अदर पोस्ट के लिए नहीं भी है तो भी चलेगा, पर अगर आप मान लीजिए आपके पास ये है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और नहीं है तो आप यहाँ पर नो भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप इसे नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो सैंपल है फोटोग्राफ का जो कि आपको दिया गया है कि कौन-कौन सी फोटो रिजेक्ट हो सकती है और कौन सी एक्सेप्टेबल है वो आपको यहाँ पर दी गई है। ऐसे ही फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर आपका जो सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को आप कैसे अपलोड कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पर साइज है एम एम में या पिक्सल में। तो यहाँ पर देखिए हाइट है 320 और विड्थ है 240। तो इसके लिए फ्रेंड्स आप I am resizer dot com को ओपन कर सकते हैं। आपकी फोटोग्राफ या सिग्नेचर, आप फोटोग्राफ अपलोड कर रहे हैं, सिग्नेचर अपलोड कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पर इंपोर्ट करना है। और उसके बाद आप यहाँ पर देखिए या तो एम एम में सेट कर लीजिए या आप पिक्सल में सेट कर सकते हैं। आपको दोनों ही वैल्यू यहाँ पर दी गई है, दोनों में ही एम एम भी दिया गया है और पिक्सल भी दिया गया है। अब जैसे आपसे यहाँ पर हाइट मांगी है 320, तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर हाइट में 320 मेंशन करना है और विड्थ में देना है 240। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए सिग्नेचर की बात करें तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हाइट दी गई है 60 और जो आपकी विड्थ है वो दी गई है 140, जो कि आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद जेपीजी फॉर्मेट में रखना है। केबी आप यहाँ पर चूज करेंगे केबी, और केबी में साइज कितना है, केबी में साइज है 30 से 70 केबी और ये है फ्रेंड्स आपका 30 से 70 केबी। तो आपको यहाँ पर साइज रख लेना है आपके अकॉर्डिंग। मान लीजिए आप यहाँ पर 50 केबी में साइज रखना चाहते हैं, 50 केबी रखिए। नेक्स्ट डाउनलोड पर क्लिक कीजिए, आपकी जो इमेज है वो फ्रेंड्स यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। और जब ये डाउनलोड हो जाएगी आपके फ्रेंड्स रिक्वायर्ड पिक्सल में और साइज में आप उसे यहाँ पर जो है अपलोड कर सकते हैं आराम से, आपकी फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड हो जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब आपके सामने यहाँ पर देखिए आती है पोस्ट। अब यहाँ पर सभी पोस्ट आपके सामने शो कर रही होंगी। ये सभी पोस्ट इसलिए आई हैं क्योंकि आपने टाइपिंग के लिए यस किया होगा। अब यहाँ पर देखिए आप अपने अकॉर्डिंग जो भी यहाँ पर जो पोस्ट है उसके लिए आप आवेदन करना चाहते हैं, आपको प्लस वाले साइन पर क्लिक करना है और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर ऑटोमेटिक जो आपकी पोस्ट है वो आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर आ जाएंगी। तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस देनी है, आप कैसे प्रेफरेंस यहाँ पर देना चाहते हैं, जिस पोस्ट के लिए प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो आ जाती है। अब ये कैसे आई है, तो जो भी आपने यहाँ पर जानकारी फिल की है अभी तक उन सभी के अकॉर्डिंग आप जिन जिन पोस्ट के लिए एप्लीकेबल है वो ऑटोमेटिक आपको यहाँ पर शो करती है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, आप यहाँ पर टिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पूछा गया है कि आप जो कोई भी लसिक सर्जरी है या सर्जिकल प्रोसीजर के अंतर्गत नहीं गए हैं, आप यहाँ पर I have note पर क्लिक करेंगे। इसके बाद डिक्लेयर करेंगे। जहाँ से भी आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं, आपके उस एरिया का, गाँव का, डिस्ट्रिक्ट का, वो आप यहाँ पर तहसील का जो भी आप नाम देना चाहें वो दे सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से इसे आप सेव कर देंगे। सेव होने के बाद प्रीव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स प्रीव्यू चेक करने पर अगर आपको लगता है कोई गलती है तो आप एडिट कर सकते हैं, नहीं है कोई गलती तो I have recheck पर क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर दीजिए। सबमिट होने के बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पर देखिए जो पेमेंट है, जो भी आपका पेमेंट लगता है वो आपको यहाँ पर शो होगा। अब आपको पे विद रेजर पे का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स मल्टीपल ऑप्शंस हैं, यहाँ पर देखिए आप नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं, आप यूजिंग कार्ड कर सकते हैं, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन यूज़ करना चाहें वो आप कर सकते हैं। अगर आप एच डी एफ सी का यूज़ करते हैं तो, अगर आप इसका यूज़ नहीं करते हैं एच डी एफ सी, तो आप फ्रेंड्स किसी भी अदर कार्ड से या नेट बैंकिंग से अपने पेमेंट को कर सकते हैं, या आप यू पी आई या क्यू आर कोड से भी आप यहाँ पर फ्रेंड्स पेमेंट कर पाएंगे। आपकी यू पी आई I D या मोबाइल नंबर दीजिए, या फ्रेंड्स जो आपको क्यू का क्यू आर कोड दिया गया है इस क्यू आर कोड को स्कैन करके भी फ्रेंड्स आप पेमेंट अपना कंप्लीट कर पाएंगे। तो आपके फ्रेंड्स पीसी या मोबाइल पर जो भी क्यू आर कोड आपको शो कर रहा है वो आपको स्कैन करना है और उसके बाद आपके पेमेंट को आपको कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे ही आपका पेमेंट कंप्लीट होगा, पेमेंट सक्सेसफुल होगा, आपके सामने पेमेंट स्लिप आ जाएगी, जहां पर देखिए जो अमाउंट है वो आपका यहाँ पर आपको शो करेगा पेड, जो स्टेटस आप चेक कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं आपकी प्रिंट की रिसिप्ट को सेव करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो माई एप्लीकेशन सेक्शन है, यहाँ पर आपको पोस्ट नेम जो कि एनटीपीसी ग्रेजुएट पोस्ट है, इसमें देखिए पेमेंट स्टेटस आपका कंप्लीट है और इसमें फ्रेंड्स आपको व्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो सेव या डाउनलोड करके आप अपने पास रख सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पर प्रोसेस बता दी है कैसे आप RRB NTPC online form 2024 apply कर सकते हैं। इसके friends step by step process के बारे में अगर आपको हमारा ये वीडियो या अपडेट पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.